आज मुर्खा सत्रा निवंबर दोजार बीस कोवर्ड नैंटिन ने पूरे मुल्क पूरी दुनिया को अपनी लेपेट में लेड़ रखा है हालात हर जगा अपने असरात दिखा रहे हैं और लोगों के मसाइल में इजाफा कर रहे हैं तो मेरे ख्याल में पाकिस्दानियों को चाहिए कि इस वक्त एक ही मुल्क है तुर्की जहां का वीजा आपको आसानी से मिल सकता है और आप आसानी से जा सकते हैं और बिजनिस भी कर सकते हैं आने वाले दिनों में पाकिस्दान के हलात मुश्किलात में रहेंगे क्योंकि खिते के हलात बदल रहे हैं और दूसरी बात ये अरब मुमालिक से भी जो हमारे पाकिस्दानी भाई हैं उनके लिए मसाइल के में अधाफा होगा उनके मसाइल में बहुत ज्यादा इजाफा होगा और हकुमत पाकिस्दान के वसाइल में कमी होगी और इससे शायद अनिम्प्लाइमेंट हो या थोड़ी बहुत उसे इजाफा हो तो हमारे पाकिस्दानी दोस्तों को चाहिए कि वो जाएं और जाके तुर्की में अपना बिजनस करें या वहां देखें वहां बहुत अपूशनिटी है तो आज मेरी वीडियो इस सिल्सले में है मैं चाहता हूँ कि आपको बताओं कि वहां का वीज़ा लेना बहुत आसान है आप किसी एजन्ट के चक्कर में ना पढ़ें आप खुद वीज़ा के लिए अप्लाई करें आपको बहुत आसानी से वीज़ा मिलेगा आप देखेग के भीज़ालियोका अबराइस करें कि यहां से आपको वीज़ा लेना पड़ेगा और वहां जाकर आपको वीज़ा को बहुत बैंब करना पड़ेगा दूसरे विज़े में तो सबसे अच्छे तो यह कि आप Cannon कर अदिए अज़ेगा है और वहां यहां से आई-डी लेकर वा जादा खर्चानी दोसो डालर में दोसो पच्छिस दूसो पचाइस डालर में आपको कंप्लीट मिल जाती है अखराजा लगा के फीसिस लगा के तो बाई यह उत पाकिस्दानियों के लिए सबसे बेतरीन तो यह जाएं और जाके वहां कोई बिज्डिस करें वहां हम में आपको आपको स़स्ता मिल जाएंगा मैं तो इतने ऐसे लोगों को जानता हूं जिन्होंने अपने यहां के मकर हैं फार यहां से मिलता है उस रेंड से उन्होंने वहां पर मकान लिए हैं और बहुत आफानी से वग गुजार रहे हैं जो रेंट पाकिस्तान से जा रहा है उसी रेंट में वहां का दे रहें बिजली का बिल भी वहीं यूटिलिटीस भी उसी पैसों में दे रहें और खा भी रहें तो कहने के मतलब यह जो जाएंगे के लिए भी बेतर है कि आने वाले वक्तों में वो ज्यादा महंगे होंगे तो मैं चाहता हूँ कि आप लोगों से यह गुत्वगू करों कि जो एजन्टे उनसे आप बचें आसानी से आप इस वक्ति टिकेट भी सस्ता है आप अप्वस्ती जाएं या जयरी जाएं और जयरी में करेची में है यह इसलामाबाद में भी हैं लगो में भी है जो उनके एक इयत्वराइज डिलर हैं जो आपकी अपिकेसम लेंगे वहां से फॉर्म लें फॉर्म को फिलप करें या वहां किसी से करवा लें वह आपसे सिर्फ 500 रुपए लेते हैं जिसमें आपको पूरा कंप्लीट करके लेते हैं इसकी फीज जो है तुर्की की वीजे की 17,400 रुपए है आपने खर्च करने हैं और इंशोरस लेनी ट्रैवलिंग इंशोरस के बाद आप एक टिकेट लेंगे और बुकिंग क्या थे होटल बुकिंग चाहिए आपको या आपको कोई भी एजेंड प्रोवाइट कर देगा वरना वह जैरी वाले भी आपको देंगे उसके चार्जिस लेंगे थोड़े बहुत आप यह कंप्लीट करेंगे इसके साथ आपको एक बैंक अगर्ण चाहिए जिसमें धाई लाग के करीब पैसे होने चाहिए जो आप पता सके कि आपके जाएंगे खर्चा है और अगर आपके पास बैंक अकार्ण नहीं है तो आप जिस कंपनी में काम करते हैं उनका अथार्टी लेटर कि आप महां मुलाजिम मत करते हैं और उनकी यह लेटरी से आपको विज़ा मिल जाएगा तो और तीन महमें का ट्राञगशन होनी चाहिए असा एकाउंट में इएकाउन में तीन महीने की ट्राञगशन होनी चाहिए जितने ज्यादा बढ़ा सके तो वितर है कज़िए विस अन्ड़ परसे लगे आप इस वक्त जो इस मोजूदा हाला में टिकेट भी सस्ता है आपको 48,000 में टिकेट मिल जाएगा रिटन तर्किश एर्लाइन का आप वो टिकेट ले और जाएं वहाँ अगर आपको कार्ड बनाना है तो आसानी से कार्ड बन जाएगा उस कार्ड के फाइदे यह हैं कि वो कार्ड से आप दुकान ले सकते हैं रेंट पर घर ले सकते हैं या पर्चेस कर सकते हैं कोई चोटा बिज्डिस कर सकते हैं तो आप वो कार्ड से ले और वैसे भी लीगल आपको राइट होगा एक साल आप रह सकते हैं उसमें आप अगर जॉब मिलती है आप जॉब करें तो यह हैं इस वक्त और मेरी गुजारिश है कि आप एजेंड के चक्क्र में ना पड़ें तो आप तक्रीमन असी नुवे लाख असी नुवे हजार में तुर्की पहुंच सकते हैं और तुर्की में आपको गेस्ट हाउस मिल जाएंगे जो सस्ते होते हैं वो ले ले यहीं से बंदोबर्स करके जा एक हफ़ते के लिए गेस्ट हाउस ले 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 और रिसर्च करें आपको बहुत फवाइद मिलेंगे वहां और इस वरत पाकिस्तानियों की अच्छी खासी तादाद वहां पर है और इंशालला आपको मज़ीद मालूमात देंगे हमारी आने आली वीडियो में इससे बेतर मा सालिक या आपको जिस कंट्री के मतालब तर्की हुआ अजरबाइजान हुआ या ताजस्करान हुआ आपको कुछ मालूमात चाहिए तो आप नीचे कमेंट्स पे लिखें मैं इंशालला आपको मालूम गाइट करूंगा और इंशालला फिर नेक्स वीडियो में आपसे दु क्लिए अजर करूंगा हुआ हुआ है